उत्तर प्रदेश में विधान सभा चुनाओं को लेकर राजनितिक सरगर्मी तेज है और आज हम आजमगड में हैं आजमगड की सदर विधान सभा सीठ है और ये रैदोपुरी इलाका है और मेरे पीछे जो आप देख रहेंगे तिलोकी चैचा जी की चाई की दुकान है और यहां पर काफी सारे प्रभुध्ध लोग हैं ये बताईए आपने छेत्र की समस्याओं के बारे में क्या आपके चेत्र में जो सरकार्मी वादे किये वह भादे पूरे दूए ब्सक्राइक में हाँ अगर हम सिच्छित होंगे होंगे वह रोजगार चहिए सिच्छित होग हम पकोड़ा नहीं तलेंगे समझ रहे हैं पकोड़ा सब का एक क्लास होता है आपका जी एंबीवे करके चले आईए गोवर फिकिए ठेकने वाले फिकेंगे भाई सौक है हैं बहुत से लोग हैं कर रहे हैं मगर टेकनोलोजी और सिच्छाओं की जरूरत हैं सरकार की जिम्मेदारी नहीं है यह सरकार की जिम्मेदारी नहीं नोटबंदी से फायदा क्या हुआ क्या करें कि इन लोग के साथ सरकार की कोई जिम्मेदारी नहीं हुआ पेकार है यह अगर सिच्छा अपने घर से घर वाले पढ़ा लिखा रहा है वह बेकार कोई परिच्छा कराईए जो क्वालिफाइड है योगी जी करते हैं हमारे हमारे देश में योग्यता की कमी है आप लागडाउन में पूरी करा नहीं पा रहा है इंटरनेट नहीं लिख हो रहा है पेपर पैसे से पेपर को करते लिख होना बंडोड़ाएगा यह पूचना चाहता हूं पर सवाल खरे कर रहें कि बिल्कु पर खरीदना की को सिस्टों कर रहा है जो टैक की परिच्छा देने जाएगा वहीं लिख रोकने की जिम्मेदार ही किस की है युवाओं की है सरकार की है ना जिम्मेदार होग पर लिख हो रही है किसकी जिम्मेदारी बनते हैं इस सरकार टोटर हर मामले फेला पहले आप आएए आप आएए आप आए जमीन पी बात करिए जमीन का मलत जो जमीन से गरीब जुड़ा हुआ उस पर बात करिए आज गरीब दो वक्त निवाले के लिए मर रहा है महगाई गरीब काई रहा है सरकार जोंब रहा है जो फाइदान रही है नहीं उसको अंदेखेंगे कहाँ कहरी जेसरकार गरीबों करने वाला च्छिलना मांगाई की नाम पे जुड़ा गैस की नाम पे ताव है घर घर सिलिंडर बाटा गया था ए मीडिया की रिपोर्ट है असी परसेंट लोग भरवा नहीं पा रहे हैं इसी सरकार रहे हैं बाबाजी बाबाजी को क्या बताएं आज वो इलाहबाद में जिसको कहा जाता है कि और आज आप देख लीजिए बेहस सर्मनाक घटना उनको हाशल से निकाल निकाल कर उनको पीटा गया इसका जिम्दार आखि कौन है इस जहां बड़े-बड़े नेता भासर देते हैं कि हिंदुस्तान में हिंदुस्तान को नौजवानों को इस देश का भविस्त कहा जाता है निन्दनी है यह सोचने की भी से हिंदुस्तान जीसे जहां लोकतन जिन्दा है आज नोजवान जो इदेश का भविस्त हैं उनको लाठियों से निकाल निकाल को कमरे से पीटा गया यूबा चुनाओं में इन मुद्दों पर बेरोजगारी जैसे मुद्दों पर बेरोजग देंगे लाठियों से रोजगार दिया जाए इस सरकार में यह सरकार तोटल फेले और 2022 में नौजवान गरी मजदूर किसान इंतजार कर रहा है जिसके जिसके खेट में साण चर रहे हैं वह इंतजार कर रहा है कि 2022 में चुनाओं कवाए हम और देकर बाबाजी को करेंगे